Good morning everyone, welcome back to the channel. आज से नया महीना शुरू होता है, हो रहा है फरवरी का, तो आज 1 फरवरी के करंट अफेयर्स इस वीडियो में डिस्कस करते हैं। शुरुआत करेंगे एक शॉर्ट न्यूज़ के साथ। क्या है ये? एयर मार्शल एपी सिंह ये बने हैं हमारे new vice chief of Indian air force और ये किसे रिप्लेस करने वाले हैं? एयर मार्शल संदीप सिंह को। ठीक है, अभी फ़िलहाल ये काम कर रहे हैं as air officer commanding in chief for the of the Central Air Command और अब बन गए हैं vice chief of Indian air force. Indian air force की बात करें तो हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। इंडियन एयरफोर्स की स्थापना हुई थी 8 अक्टूबर 1932 को और चीफ मार्शल कौन है? विवेक राम चौधरी। ये सभी आपको याद रखना है। क्वेश्चंस पर आते हैं। Who has become the new president of Czech Republic? Check Republic के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? ये हैं पेट्र पावेल। इनके बारे में देखते हैं। ये फॉर्मर चेयरमैन भी रह चुके हैं नाटो मिलिट्री कमेटी के और चेक रिपब्लिक के अभी प्रेसिडेंट बने हैं। कैपिटल क्या है? प्राग है चेक रिपब्लिक की। करंट अफेयर रिवाइज करें तो बारबोरा क्रिजिकोवा और कैटरीना, कैटरीना सीनियाकोवा, ये दोनों प्लेयर्स कहाँ पढ़ा था आपने? ये दोनों प्लेयर्स आपने पढ़े थे ऑस्ट्रेलियन ओपन में। विमेंस डबल्स का जो टाइटल है वो इन दोनों ने जीता था और ये दोनों चेक रिपब्लिक से बिलोंग करती हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पर आते हैं। यहाँ पे पीएम और प्रेसिडेंट को रिवाइज कर लीजिए। तो ऋषि सुनक जो हैं ये यूके के नए नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं। फिर उसके बाद Luiz Inacio Lula da Silva ये ब्राज़ील के न्यू प्रेसिडेंट हैं। जॉर्जिया मेलोनी इटली के नए पीएम, पहली वुमेन है जो इटली की पीएम बनी है। फिर है बेंजामिन नेतन्याहू, ये इसराइल के सिक्स्थ टाइम पीएम बने हैं। पुष्प पुष्प कमल दहल प्रचंड ये नेपाल के नए पीएम हैं। रानिल विक्रमसिंघे श्रीलंका के प्रेसिडेंट हैं। दिनेश गुणवर्धने श्रीलंका के पीएम हैं। फूमियो किशिदा जापान के पीएम और अब्दुल लतीफ़ राशिद ये हैं इराक के president. Which is the runner up team of the recently held fifteenth Hockey World Cup 2023? पंद्रहवां हॉकी वर्ल्ड कप जो हुआ था इसमें उप विजेता टीम कौन सी है, रनर अप कौन सी रही है? तो आंसर होगा बेल्जियम। उप विजेता बेल्जियम रहा तो विजेता कौन रहा? ये था जर्मनी। जर्मनी ने बेल्जियम को हराकर ये टाइटल जीता है। और ये जो मैच हुआ था फाइनल कहाँ हुआ? कलिंगा स्टेडियम भुवनेश्वर उड़ीसा में ये मैच हुआ था। जर्मनी ये मैच जीता है और इसी के साथ जर्मनी ऐसी फोर्थ टीम बन गई है जिसके पास हॉकी के तीन या तीन से ज़्यादा वर्ल्ड कप टाइटल हैं। तीन तीन कंट्रीज़ कौन सी हैं बाकी? पाकिस्तान, नीदरलैंड्स और ऑस्ट्रेलिया। अब फोर्थ बन गई है जर्मनी। और ये वर्ल्ड कप में फिफ्टींथ हॉकी वर्ल्ड कप में नीदरलैंड्स ने ब्रॉन्ज मेडल जीता है by winning against Australia. India की पोजीशन क्या इसमें रही? नाइन्थ।
यह तो फिफ्टींथ हॉकी वर्ल्ड कप ये हुआ कहाँ पर? भारत में हुआ तेरह से उनतीस जनवरी को। टीम कितनी पार्टिसिपेट किया? सोलह। कहाँ हुआ? Kalinga stadium, Birsa Munda international hockey stadium. Champion रहा जर्मनी, जर्मनी का ये थर्ड टाइटल है। रनर अप था बेल्जियम, थर्ड प्लेस रहा नेदरलैंड्स का। गोल कितने स्कोर किए गए? 249। एवरेज निकाला जाए तो 5.66 पर मैच। टॉप स्कोरर कौन था? जेरेमी हेवर्ड, इन्होंने नाइन गोल्स किए। बेस्ट प्लेयर रहे निकलस वेलन, ये जर्मनी के हैं। बेस्ट गोलकीपर रहे विंसेंट वेनिश, ये बेल्जियम से हैं। और men's F I H hockey world cup 2026 कहाँ होने वाला है? वो होने वाला है बेल्जियम और नीदरलैंड्स में। बेल्जियम सेकंड था, है ना, उपविजेता, और Netherlands third place, bronze medal. और अब इन दोनों कंट्रीज़ में ही 2026 में ये होगा वर्ल्ड कप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, super site and a mobile air quality monitoring station launched by, किसके द्वारा ये लॉन्च किया गया? तो आंसर है दिल्ली। सो बेसिकली ये एयर पोल्यूशन को स्टडी करने के लिए लॉन्च किया जा रहा है to monitor pollution levels, other and other parameters including wind direction, humidity and temperature and determine the sources of pollution in Delhi in real time. ठीक है, नाम क्या है इसका? Super site and mobile air quality monitoring station. यहाँ कुछ और रिवाइज कर लेते हैं। मुगल गार्डन, इसका नाम चेंज कर दिया गया, रीनेम किया गया एज अमृत उद्यान। ठीक है, कहाँ है मुगल गार्डन? दिल्ली के राष्ट्रपति भवन में, भवन में। दिल्ली का आइकॉनिक राजपथ जो है, the road from Rashtrapati Bhavan to India Gate, इसका नाम चेंज करके क्या किया है? Kartavya Path, the path of duty. India का first e waste eco park ये कहाँ पर है? दिल्ली में। First Khelo India women's hockey league under 16 ये दिल्ली में हुई, दिल्ली में मेजर ध्यानचंद स्टेडियम जो है यहाँ पर। First ever made in India surgical robotic system S S I Mantra ये इंस्टॉल किया गया Rajiv Gandhi cancer institute and research centre new Delhi में। अमित शाह ने इनाग्रेट किया नेशनल ट्राइबल रिसर्च इंस्टीट्यूट, ये भी दिल्ली में। ठीक है, तो ये दिल्ली से रिलेटेड सारे फैक्ट्स हो गए। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है, Har Gaon Hariyali initiative started for plantation in which state और यूटी ऑफ इंडिया। हर गांव हरियाली जो है ये जम्मू कश्मीर में शुरू किया गया है। जम्मू कश्मीर ने जो पूरा टारगेट रखा है 1.35 करोड़ जो पौधे हैं वो लगाने का रखा है। अम, जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट का एक विजन है ग्रीन जम्मू एंड कश्मीर, इसी के तहत ये शुरू किया गया है to ensure sustainable development and promote climate justice across Jammu Kashmir. यहाँ जम्मू कश्मीर के बारे में देखते हैं। कैपिटल है श्रीनगर, लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? मनोज सिन्हा। आर्टिकल 370 कहाँ के लिए था? जम्मू कश्मीर के लिए स्पेशल स्टेटस प्रोवाइड करता था, जिसको रिपील कर दिया गया है।
जम्मू कश्मीर में ही एक जगह है मांडा, ये क्या है? Right bank of Chenab river में है, मतलब चिनाब रिवर के राइट बैंक की तरफ है ये जगह, in the foot hills of Pir Panjal range. और ये क्या है? हड़प्पन सिविलाइजेशन का नॉर्थ नॉर्दर्न मोस्ट साइट है। दूसरी साइट कौन सी है हड़प्पन सिविलाइजेशन की? वो मांडा है जो जम्मू कश्मीर में ही स्थित है। फोर्थ हेली इंडिया समिट 2022 ये कहाँ हुई? श्रीनगर में। First cable stayed rail bridge ये भी जम्मू कश्मीर में है। इंडिया का first green technology incubation facility ये national institute of technology Srinagar में स्थित है। रिसेंटली श्रीनगर में union home minister Amit Shah जो हैं इन्होंने अनवील की है स्वामी रामानुजाचार्य की स्टैचू ऑफ पीस, ठीक है, कहाँ? श्रीनगर में। और फेस्टिवल्स कुछ जो जम्मू कश्मीर में सेलिब्रेट किए जाते हैं, saffron festival, Herath festival, Doshmosh festival, Kanchot, tulip है, स्पितुक गुस्तर, हर नवमी, छरी और बहु मेला, ये सभी फेस्टिवल्स हैं जो जम्मू कश्मीर में सेलिब्रेट किए जाते हैं। Under the All India Survey 2020-2021 released by the Ministry of Education on higher education, which state has registered the maximum enrollment? Higher studies में कौन सा स्टेट है जिसने सबसे ज़्यादा एनरोलमेंट रजिस्टर किए हैं? तो इसका आंसर है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश, फिर महाराष्ट्र, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, राजस्थान, ये टॉप सिक्स स्टेट्स हैं in term of number of student enrolled as per response in S A twenty twenty और ट्वेंटी वन। इसके ज़रिए 79.06% of the total students इन्होंने एनरोल किया है in under graduate level courses और 11.5% ने एनरोल किया है in post graduate level courses. यहाँ पर अब यूपी की बात कर लेते हैं। गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल, कैपिटल है लखनऊ, गोमती रिवर के किनारे है ये। चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ। क्लासिकल डांस कथक जो है वो यूपी से बिलोंग करता है। वाराणसी फर्स्ट कल्चरल और टूरिज्म कैपिटल बनी है एससीओ की। India Israel centre of excellence for vegetables ये कहाँ पर शुरू हुआ? चंदौली, उत्तर प्रदेश में ही है। मेजर ध्यानचंद स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी मेरठ में बनाई जा रही है। आगरा जो है ये पहली सिटी बनी है in the country to have vacuum based sewer system done by the Netherlands company for, for up to five years. उसके बाद हमने ये बजट जीके वाली वीडियो में भी देखा था कि उत्तर प्रदेश ऐसा पहला राज्य है जिसने पेपरलेस बजट पेश किया था 2021 में, और हमारा भारत का जो यूनियन बजट है वो भी 2021 में पेपरलेस पेश किया गया था। स्टेट की बात करें तो उत्तर प्रदेश पहला है। काशी तमिल संग, संगमम at Banaras Hindu university in Varanasi, ठीक है, काशी तमिल संगमम ये कहाँ पर हुआ था? वाराणसी में। यूपी गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है Nirbhaya an initiative programme to benefit over 75,000 women. अगला क्वेश्चन है, monument Mitra scheme started under which of the following ministry? Smarak Mitra Yojana ये मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म की एक योजना है और अभी न्यूज़ में इसलिए, अभी ये शुरू नहीं हुई है, शुरू कुछ समय पहले हो गई थी, लेकिन न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज़्म ने ये जो स्कीम है इसे ट्रांसफ़र कर दिया है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर को। और आपने देखा होगा ये स्कीम काफ़ी समय पहले शुरू की गई थी। इसके तहत ये बोला गया था कि जो मॉन्यूमेंट्स हैं, कुछ मॉन्यूमेंट्स का सिलेक्ट करके उन्हें प्राइवेट हाथों में दिया जाएगा, प्राइवेट सेक्टर को, मतलब प्राइवेट कंपनीज़ को बोला जाएगा कि आप आइए और इनमें इन्वेस्ट कीजिए, ठीक है, ताकि संरक्षण किया जा सके और जो भी मॉन्यूमेंट्स ख़राब हो रहे हैं उनमें सुधार हो सके। तो प्राइवेट हाथों में मॉन्यूमेंट्स की देखभाल का ज़िम्मा सौंपना, ठीक है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। Ladli Behna scheme launched by which of the following government. ये जो स्कीम है मध्य प्रदेश के द्वारा लॉन्च की गई है। मध्य प्रदेश के सीएम जो हैं शिवराज सिंह चौहान, इन्होंने अनाउंस की है लाडली बहना स्कीम। तो no matter their caste और status, under privileged women would receive one thousand rupees each month. और ऐसा अनुमान है कि अगले पाँच सालों में इस स्कीम के लिए जो कॉस्ट आने वाली है साठ हज़ार करोड़ रुपए की आने वाली है। यहाँ मध्य प्रदेश के बारे में कुछ चीज़ें देखते हैं। एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को स्थापना हुई थी। कैपिटल है भोपाल। शिवराज सिंह चौहान सीएम है, गवर्नर हैं मंगू भाई पटेल। उसके बाद उज्जैन की बात करें तो ये सिटी ऑफ महाकाल के नाम से जाना जाता है इसे। और यहाँ पर वर्ल्ड की फर्स्ट वैदिक क्लॉक लगाई जाएगी which will be synced with the position of the sun, ठीक है। फिर नेक्स्ट देखें twenty third meeting of central zonal council, ये कहाँ पर हुई? भोपाल में, और इसे चेयर किया अमित शाह ने। इसमें कुछ इश्यूज जिन पर बात की गई थी, connectivity, power sharing of rivers river water and other matters of common interest. Next देखिए मंडला डिस्ट्रिक्ट जो है एमपी का, ये first fully functionally literate district है इन द कंट्री. इंदौर की बात करें, सेवन सेवनटीन्थ प्रवासी भारतीय दिवस जनवरी 2023, ये मेन कहाँ पर मनाया गया? इंदौर में। प्रेसिडेंट ऑफ गुयाना जिनका नाम है मोहम्मद इरफान अली, ये चीफ गेस्ट थे इस बार प्रवासी भारतीय दिवस में। प्रवासी भारतीय दिवस 2023 थीम क्या थी? Diaspora reliable partners for India's programme in Amrit Kaal. और fifth edition of Khelo India youth games 2022 ये भी भोपाल मध्य प्रदेश में शुरू हुआ। तो ये सारी चीज़ें जो करंट अफेयर है एमपी से रिलेटेड आपको याद रखना है। According to economy survey Indian economy grown next year, मतलब इकोनॉमिक सर्वे जो अभी कल आया है, हमने सेपरेट वीडियो भी उसके ऊपर किया है, उसके मुताबिक बताइए कि भारत की अर्थव्यवस्था कितने रहने का अनुमान लगाया गया है। तो six to six point eight percent है ना, छः से छः पॉइंट आठ परसेंट के बीच रहने के बारे में बात की गई है। और हमने डिटेल में काफ़ी सारी चीज़ें देखी थी, तो आप सेपरेटली वो वीडियो जाकर देख सकते हैं। Recently M sand projects is launched by, M sand project जो है किसके द्वारा लॉन्च किया गया? आंसर है कोल इंडिया लिमिटेड के द्वारा। और देखिए थोड़ा सा कनेक्ट करने की कोशिश करेंगे तो आप समझ जाएंगे, एम सैंड प्रोजेक्ट है, सैंड मतलब रेत, ठीक है। और किसने शुरू किया है? कोल इंडिया लिमिटेड ने। तो कोल निकालने के लिए क्या करते हैं? माइनिंग। तो माइनिंग के दौरान जो इस तरह के रॉक होते हैं या वेस्ट होते हैं जिससे सैंड बनाई जा सकती है, उनका प्रयोग सैंड बनाने के लिए किया जाएगा, ठीक है, ताकि वेस्ट बहुत ज़्यादा क्रिएट ना हो, ठीक है। सिंपल इतना सा ही है ये। यहाँ पर अब देख लेते हैं कुछ चीज़ें। तो कोल जो है क्लासीफाई किया जाता है चार मेन टाइप्स में। कौन कौन से हैं? एंथ्रासाइट है, बिटुमिनस है, सब बिटुमिनस जिसे पीट भी कहा जाता है, और लिग्नाइट। पीट में सबसे ज़्यादा कार्बन कंटेंट होता है, कार्बन कंटेंट होता है thirty to forty percent and has high moisture, moisture बहुत ज़्यादा होता है। लिग्नाइट की बात करें तो इसमें ज़्यादा होता है, पीट से ज़्यादा कार्बन कंटेंट होता है लगभग fifty percent and has less moisture, मतलब इसके मुकाबले इसमें कम मॉइस्चर होता है। बिटुमिनस में लिग्नाइट से थोड़ा ज़्यादा कार्बन कंटेंट होता है लगभग सिक्सटी परसेंट, और एंथ्रासाइट सबसे ज़्यादा इसमें कार्बन कंटेंट होता है लगभग एटी परसेंट या मोर देन एटी परसेंट। और सबसे अच्छा किस्म का कोयला जो है वो एंथ्रासाइट ही होता है। इंडिया का टोटल कोल प्रोडक्शन ये कितना, नवंबर 2022 के डेटा के अकॉर्डिंग देखें तो 11.66% टू 75.87 मिलियन टन, मतलब लास्ट टाइम से 11.66% ये बढ़ा है इंडिया का टोटल कोल प्रोडक्शन। इंडिया का टारगेट है कि 2030 तक हमारा कोल प्रोडक्शन रहे 1.5 बिलियन टन। झारखंड की बात करें, सबसे ज़्यादा हम देखते हैं ना कोल झारखंड में ही देखने को मिलता है, और झारखंड के कुछ जगह हैं जैसे झरिया, धनबाद, बोकारो, जयंती, गोड्डा, गिरिडीह, रामगढ़, करणपुरा और डाल्टनगंज। करभरी कोल फील्ड जो है ये गिरिडीह में ही देखने को मिलती है। उसके बाद नेक्स्ट हम देखते हैं वेस्ट बंगाल, तो यहाँ पर रानीगंज कोल फील्ड है, डलिंगकोट दार्जिलिंग में बीरभूम है, चीनाकुरी कोल माइन, ये कुछ जगह हैं वेस्ट बंगाल में। फिर अगर देखें कोल माइनिंग भारत में कब शुरू हुई, 1774 में, when the East India Company started the commercial exploitation of Raniganj coal field West Bengal. Chhattisgarh में भी कुछ जगह हैं जैसे कोरबा यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, विश्रामपुर है, सोनहट है, झिलमिल और हसदो अरंड। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। नेक्स्ट आते हैं which of the following Indian cricket player announce retirement. Retirement किसने अनाउंस किया है? मुरली विजय ने। और यहाँ पर देख सकते हैं आप इनकी पिक्चर भी, veteran Indian opener Murali Vijay, इन्होंने अनाउंस किया अपना retirement from all forms of international cricket. Last match इन्होंने अपना खेला था दिसंबर 2018 में during the Border Gavaskar test series against Australia. इन्होंने टोटल कितने कितने रन्स बनाए हैं ये सभी यहाँ पर लिखा हुआ है, कितनी सेंचुरीज लगाई हैं, कितने सिक्स, कितना कुछ देख लीजिएगा। यहाँ देख लेते हैं कुछ और क्रिकेटर्स जिन्होंने रिसेंटली रिटायरमेंट लिया है। तो Hashim Amla, Chris Morris, A B de Villiers, Farhan बेहरडीन, इन ये सारे क्रिकेटर हैं साउथ अफ्रीका के जिन्होंने रिटायरमेंट लिया। मोहम्मद हाफिज़ पाकिस्तान के, यॉन मॉर्गन ये इंग्लैंड के हैं, केविन ओब्रीन आयरलैंड के, भानुका राजपक्षा ये श्रीलंका के, कॉलिन डी ग्रैंड होम और रॉस टेलर ये न्यूजीलैंड के हैं, और राहुल शर्मा, सुरेश रैना, रॉबिन उथप्पा इंडिया के प्लेयर्स हैं और इन सभी ने रिसेंटली अपना रिटायरमेंट अनाउंस किया था। Khadi Fest 23 inaugurated in which of the following city? Khadi festival 2023 का इनॉग्रेट किया गया है मुंबई में। यहाँ पर देखते हैं by the chairman of Khadi and Village Industries Commission Mister Manoj Kumar, कहाँ पर? मुंबई में। और खादी फेस्टिवल है तो खादी से बनी हुई चीज़ें यहाँ पर शोकेस की जाएंगी। अब लास्ट में एक क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, which has recently been declared the best tableau of the Republic Day parade by a panel of जजेस। जजेस के द्वारा रिपब्लिक डे परेड पर बेस्ट टेब्ल्यू के तौर पर किसे डिक्लेयर किया गया और किसके द्वारा? बाय अ पैनल ऑफ जजेस। हमने दो कैटेगरीज देखी थी, एक वो जिसमें जजेस के द्वारा डिक्लेयर किया गया, एक वो जो पब्लिक वोटिंग के जरिए, ठीक है। तो आपको पैनल ऑफ जजेस का बताना है। ऑप्शंस हैं गुजरात, उत्तराखंड, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश। इसी के साथ आज की इस वीडियो को होता है यहीं पर अंत। Thank you so much watching the video. जय हिंद।